अक्टूबर का महीना आ चुका है और सर अभी तक कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि पढ़ाई कहां से शुरू करें। सर चार से पांच से छह महीने हमारे टाइम वेस्ट हो चुके हैं। 2023 में हमने छह महीने बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं की है। अब चाहे Accountancy हो, चाहे Business Studies हो, चाहे Economics हो, हम बिल्कुल जीरो पे खड़े हुए हैं, शून्य पे खड़े हुए हैं। और हाफ ईयरली का जब एग्जाम हुआ तो हमको पता लग गया कि भैया हमने अभी तक कोई पढ़ाई नहीं की है। सर अब प्री बोर्ड भी आने वाला है, सर अब बोर्ड्स भी आने वाले हैं, तो क्या किया जाए? सबसे पहली बात आपका यह सवाल होगा कि भैया अक्टूबर में ऐसा क्या करें कि हमारे चैप्टर्स का बहुत अच्छा कवरेज हो जाए और Business Studies में हम बहुत अच्छे मार्क्स को स्कोर कर सकें। तो ऑब्जेक्टिव क्या है? मार्क्स अच्छे लाने हैं। और अक्टूबर में क्या करना है? अक्टूबर में आपको पार्ट ए खत्म करना है। कुछ भी करना है, कैसे भी करना है, कितनी भी मेहनत करनी है, कितना भी समय लग जाए, लेकिन अक्टूबर में पार्ट ए खत्म हो जाना चाहिए बच्चों। यह आपका टारगेट मैं आपको दे रहा हूं, आप अपने आप को दे दो, ठीक है। तो अक्टूबर में पार्ट ए खत्म करने का जो टारगेट है वो आपका है, जो मैंने आपको दे दिया, और यही टारगेट आपको अपने लिए बना लेना है। अब मैं आपसे वीडियो शुरू करने से पहले, आपको कुछ बताने से पहले आपसे सवाल पूछना चाहता हूं। सवाल यह है कि बेटा कितने परसेंट मार्क्स लाना चाहते हो? क्या 95% मार्क्स लाना चाहते हो? मैं ओवरऑल परसेंटेज की बात कर रहा हूं बोर्ड्स के अंदर। अगर 95 नहीं लाना चाहते हो तो कितने लाना चाहते हो? I guess कि आप लोग 80 से कम तो बिल्कुल ही नहीं लाना चाहते होगे। कोई भी बच्चा हो जो बोर्ड से पढ़ रहा है, बेटा 80% मार्क्स के नीचे तो आप नहीं लाना चाहते होगे। 80, 85, 90, 95 आपका टारगेट होगा। और मैं यहां पे भी आपको टारगेट देता हूं कि अगर आपने अभी तक इस बारे में नहीं सोचा है कि कितने परसेंटेज मार्क्स मुझे लाने हैं, तो मैं आपको टारगेट देता हूं 95% मार्क्स आपको अपने लेके आने हैं, ठीक है। अब ये 95% मार्क्स कैसे आएंगे वो मैं आपको बताऊंगा। चलो इसके बाद सबसे बड़ी बात कि सर पूरे 95% मार्क्स लाने के लिए Business Studies की क्या इंपॉर्टेंस है। I guess कि आप लोग पांच सब्जेक्ट पढ़ रहे होंगे सीबीएसई बोर्ड के अंदर या किसी भी स्टेट बोर्ड के अंदर, और वो पांच सब्जेक्ट क्या है? सबसे पहला आपका जो सब्जेक्ट है वो है Accountancy. आप बिल्कुल Accountancy को ऊपर मानिए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि Accountancy एक न्यूमेरिकल सब्जेक्ट है और इसमें टाइम बहुत लगता है प्रैक्टिस करने में। Accountancy टाइम मांगती है आपका। ओके, दूसरा क्या है भाई? दूसरा इंपॉर्टेंट जो आपका सब्जेक्ट है, जो आप नंबर वाइज अगर डालो तो भाई सेकंड नंबर पे आता है Economics. मैं मानता हूं कि भैया थर्ड नंबर में आता है आपका Business Studies, ठीक है, ये आपका हो गया थर्ड नंबर पे Business Studies. एक आपका लैंग्वेज जरूर होगा, यानी कि एक आपका या तो English होगा या तो हिंदी होगा, और एक बेटा आपका कोई ना कोई ऑप्शनल सब्जेक्ट होगा जो आपके स्कूल में आपको पढ़ाया जा रहा होगा। कुछ बच्चों का ऑप्शनल मैथ्स हो सकता है, कुछ बच्चों का ऑप्शनल हिंदी हो सकता है, और कुछ बच्चों का ऑप्शनल कंप्यूटर्स यानी कि Informatics Practices हो सकता है, ठीक है।
ये पांच सब्जेक्ट आपको आपके बोर्ड्स में देखने के लिए मिल रहे हैं। सबसे पुराना सवाल और सबसे नया सवाल, यानी कि भैया आज से 10 साल पहले भी बच्चे यही सवाल पूछा करते थे और आज भी बच्चों के अंदर यही सवाल है कि सर Business Studies तो इजी है, तो पढ़ने की क्या जरूरत है। सबसे पहले Business Studies इजी है भाई, मेरा जवाब है हाँ जी, Business Studies इजी है। Accountancy और Economics के मुकाबले Business Studies इजी है, लेकिन बेटा जब आपके टोटल परसेंटेज काउंट होंगे ना तो उसमें Business Studies भी 100 नंबर का आता है, अकाउंट्स भी 100 नंबर का आता है, Economics भी 100 नंबर का आता है, English भी 100 नंबर का आता है और ऑप्शनल सब्जेक्ट भी 100 नंबर का आता है, यानी कि 500 नंबर आपके बनते हैं जब आप सारे सब्जेक्ट में अच्छा स्कोर करते हो तो। अब मान लो आपके आ गए भाई 450 नंबर, कितने में से? 500 में से बेटा, तब जाके आपका बनेगा, ठीक है, तब जाके आपका बनेगा 90% मार्क्स अगर आपके 450 आ जाते हैं, करेक्ट है, 90% तब बनेंगे, यानी कि आपको 90 नंबर हर सब्जेक्ट में लाना होगा तब जाके आपके 450 बनेंगे। तो मैं मानता हूं कि Business Studies एक इजी सब्जेक्ट है एंड Business Studies में टाइम कम लगाया जाए, और ये बिल्कुल लॉजिकल है क्योंकि Accountancy में टाइम इतना लगता है, क्योंकि Economics में टाइम इतना लगता है, क्योंकि ऑप्शनल में टाइम इतना लगता है, तो भैया Business Studies में कितना समय लगाया जाए, कितने अच्छे तरीके से पढ़ाई किया जाए, वो मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले Business Studies इजी तो है, लेकिन Business Studies स्कोरिंग बहुत है, ये आपके मार्क्स को एडजस्ट कर सकती है। बताता हूं कैसे। मान लो बेटा Accountancy में आपके आ गए, गलती से कोई क्वेश्चन गलत हो गया, एंड गलती बेटा आपसे भी हो सकती है, मुझसे भी हो सकती है। Accountancy में मैं चार क्वेश्चन लगाऊंगा, मान के चल रहा हूं कि भैया एक क्वेश्चन गलत हो गया, मान लो कि भैया 10 नंबर कट गया या 20 नंबर कट गया, आपके आ गए 80 नंबर, ठीक है। लेकिन अगर Business Studies में, में बेटा आप 100 में से 100 या 100 में से 95 लेके आते हो ना, तो वहां पे वो एडजस्ट हो जाएंगे। समझ रहे हो बात को मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ठीक है। तो Business Studies में क्या हो रहा है, Business Studies एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां पे आप 95 स्कोर कर सकते हो बड़े आराम से और 5-10 नंबर यहां पे आपके एडजस्ट हो जाएंगे। अगेन जो आपका ओवरऑल परसेंटेज है ना वो बहुत अच्छा बनेगा, वो बहुत अच्छा बनेगा सिर्फ एक सब्जेक्ट की वजह से, वो है Business Studies। And Business Studies की अगर मैं कहूं तो यही इंपॉर्टेंस है आपके बोर्ड्स में कि वो बाकी के सब्जेक्ट में जो कम नंबर आते हैं ना उनको एडजस्ट करती है। तीसरी बात, Business Studies में आने लगे हैं कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन, यानी कि रियल लाइफ प्रॉब्लम के क्वेश्चंस आएंगे। Business Studies में आने लगे हैं केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन, यानी कि ऐसे क्वेश्चन जहां पे आपको पैराग्राफ पढ़ने में बहुत टाइम लगेगा और फिर आंसर देने में और टाइम लगेगा, क्योंकि थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, एक क्वेश्चन सॉल्व करके तो आना नहीं है। इसलिए बेटा टाइम मैनेजमेंट Business Studies में बहुत जरूरी है। इसी के साथ साथ आपको केस स्टडी पढ़ के सही आंसर ढूंढना भी बहुत जरूरी है। तो भैया इससे यह पता लगता है Business Studies में टाइम मैनेजमेंट चाहिए क्योंकि लेंदी पेपर आता है, Business Studies में केस स्टडी को, केस स्टडी की समझ चाहिए, और वो सब कब हो पाएगा जब आपका कंटेंट क्लियर होगा, जब आपने सब कुछ पढ़ा होगा, जब आपने एनसीईआरटी को मिनिमम 2 बार रीड किया होगा। लेकिन सर अगेन समस्या वही है कि सर सारा समय तो Accountancy में लग जाता है, सारा समय तो Economics में लग जाता है, तो Business Studies में मैं कितना समय दूं कि मेरा ये सब हो पाए, तो वो मैं आपको बताने वाला हूं।
देखो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने चैप्टर्स को डिवाइड कर लेना है। अक्टूबर की बात किया जाए तो भैया अब मान के चलते हैं अक्टूबर में बचे हैं 20 दिन, ठीक है। एक तरफ इजी एंड शॉर्ट और एक तरफ है लेंदी बट इजी। देखो आप ही ने कहा ना, आप ही का यानी कि सारे बच्चों का और मेरा सबका मानना है कि भैया Business Studies इजी है, तो मैंने यहां भी इजी लिखा है और यहां भी इजी लिखा है। मैं मान के चल रहा हूं कि आठों के आठ चैप्टर इजी है, कठिन तो मैं मान ही नहीं रहा किसी को, बस मैंने ये डाला है कि शॉर्ट कौन सा है और लेंदी कौन सा है। तो देखो यार, planning, organising, controlling, business environment, ये चारों शॉर्ट चैप्टर है, छोटे चैप्टर है। Nature and significance of management में लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट और साइंस, आर्ट, प्रोफेशन, ये सारी चीजें इसको बड़ा बना देती है, लेंदी बना देती हैं। स्टाफिंग एक बहुत लेंदी चैप्टर है। डायरेक्टिंग में मोटिवेशन, सुपरविजन, कम्युनिकेशन, लीडरशिप बहुत लेंदी हो जाते हैं बच्चों के लिए। प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट बहुत लेंदी चैप्टर है क्योंकि भैया 14 principle of management Henri Fayol के और 9 टेक्निक्स एफ डब्ल्यू टेलर की और 4 प्रिंसिपल्स एफ डब्ल्यू टेलर के, ये सारी चीजें आपको पढ़नी होती हैं। तो भैया मैं कह सकता हूं कि ये सारे जो चैप्टर्स हैं वो आपके लेंदी हैं। तो सबसे पहले बेटा आप चैप्टर्स को डिवाइड कर लो, ठीक है। डिवाइड कर लिया, चैप्टर्स को डिवाइड कर लिया कि हाँ भाई ये हमारे शॉर्ट चैप्टर्स हैं, ये हमें लॉन्ग चैप्टर्स हैं और ये सारे ही पार्ट ए के चैप्टर्स हैं। मैं पार्ट बी बिल्कुल भी छूने के लिए नहीं कह रहा हूं, मत पढ़ना फाइनेंशियल मैनेजमेंट, मत पढ़ना फाइनेंशियल मार्केट, मार्केटिंग मैनेजमेंट और कंज्यूमर प्रोडक्शन, वो सितंबर, वो आपका नवंबर दिसंबर में क्लियर हो जाएगा एंड आपके जो है आपके प्री बोर्ड्स आ जाएंगे, वहां पे आप बहुत अच्छा जो है स्कोर करोगे। अब मैं आपको बताता हूं कि आपको करना क्या है। देखो सबसे पहले तो आपके पास बचे हैं 20 दिन, तो 20 डेज का जो है टारगेट लेके चलना है। 20 डेज का जो है हमको टाइम टेबल नहीं बनाना है। टाइम टेबल क्या होगा बेटा, आप अपना खुद बनाएंगे। अब आपके स्कूल की टाइमिंग आपको अच्छे से पता है, घर कब आते हो आपको अच्छे से पता है, शाम को क्या कर रहे होते हो आपको अच्छे से पता है। तो बेटा देखो टाइम टेबल तुम अपना बनाओ, मैं तुम्हें प्लानर देता हूं। सिंपल सी बात बताता हूं, मेरे 8 वन शॉट तुम्हें कवर करने हैं इसी यूट्यूब चैनल से। कर लिया 8 वन शॉट कवर। अब भाई आपके जो चैप्टर्स हैं 1 2 3 4 5 6 7 8, आप एक दिन में एक वन शॉट भी देखते हो तो 8 दिन में 8 वन शॉट आपके कवर हो गए। सबसे पहली बात तो ये। हाँ, अब अगर आप देखो ही ना तो भाई वो फिर मैं आपकी गलती दूंगा कि वन शॉट टीचर ने दे दिया है, देखना बेटा आपका काम है। आप एक दिन में एक वन शॉट देखो, जो नॉर्मल लेंथ है एक वन शॉट की वो 1 घंटे 1.5 घंटे के करीबन है। तो आप शाम को आओ, कान में लीड लगाओ, फोन में मेरी क्लास देखो 1 से 1.5 घंटा, और 8 चैप्टर्स 8 दिन में कवर हो गए। ये 8 दिन तो वो हो गए जो आपने चैप्टर्स पढ़ लिए हैं। अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप एक वन शॉट को पढ़ो और फिर एनसीईआरटी पढ़ो, फिर एक वन शॉट देखो, फिर एक एनसीईआरटी पढ़ो, फिर एक वन शॉट देखो, फिर एक एनसीईआरटी पढ़ो। या तो दूसरा काम ये कर सकते हो कि पहले सारे वन शॉट देख डालो और फिर बेटा एनसीईआरटी की रीडिंग करो, ठीक है। एनसीईआरटी की रीडिंग आप उसके बाद कर लो। आप दोनों काम कर सकते हो, या तो वन शॉट और फिर रीडिंग, फिर वन शॉट फिर रीडिंग, फिर वन शॉट फिर रीडिंग, ऐसे कर लो। या तो भैया सारे वन शॉट देख लो और फिर अगेन दोबारा से रीडिंग कर लेना। बाकी के जो 8 दिन है ना, जो बाकी के 8 दिन है, वहां पे आप क्या करोगे, वहां पे आप एनसीईआरटी को रीड करोगे। कितनी बार? मिनिमम एक बार, मिनिमम एक, मैक्सिमम कितनी बार भी आप कर सकते हो, टाइम आपका है।
इसी में मैं आपको यह बताऊंगा कि भैया Business Studies पढ़ते समय Accountancy को नहीं भूलना है और Accountancy को Economics को पढ़ते समय Business Studies को नहीं भूलना है, क्योंकि सारे सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंस इक्वल आती है। कर लिया, 20 दिन का प्लानर ये आपके पास तैयार हो गया। टाइम टेबल नहीं बता रहा कि आप 2 बजे आओगे, फिर 3 बजे तक खाना खाओगे, फिर 4 बजे पढ़ने बैठोगे, 4 बजे क्या करोगे, 5 बजे क्या करोगे, ये मैं आपको नहीं बता रहा, ये आप डिसाइड करो, ठीक है, कि आपका स्कूल कितना दूर है, घर आने में कितना टाइम लगता है, 4 बज जाता है, अच्छा ठीक है, 4 बजे आके क्या करूंगा, एक Accountancy की क्लास देखूंगा, एक Business Studies की क्लास देखूंगा, एक Economics की क्लास देखूंगा, 3 घंटा ये हो गया, और बाद में 1 घंटा मैं क्या कर लूंगा, एनसीईआरटी पढ़ लूंगा। अब एनसीईआरटी की रीडिंग आपके लिए बेटा रामबाण उपाय है, एनसीईआरटी आपका मस्ट है, पढ़ना ही पढ़ना। ये हो गया अक्टूबर का। जब बचेंगे आपके पास 4 से 5 दिन, वहां पे आपको क्या लगाने हैं, वहां पे आपको सैंपल पेपर अगर आप एक लगा लेते हो ना तो बेटा बहुत हो जाएगा। अब देखो मैं बिल्कुल इजी टारगेट दे रहा हूं भाई, 5 दिन या 4 दिन में आपको एक सैंपल पेपर पढ़ने के लिए कह रहा हूं, कोई बड़ी बात नहीं है। सर सैंपल पेपर कहां से पढ़ेंगे बेटा, 2024 के बोर्ड्स के पेपर के लिए सैंपल पेपर की जो वीडियो है वो इसी चैनल पे है, मैं आपको भी सारी चीजें दिखा दूंगा। ये हो गया, ये आपका अक्टूबर का प्लानर है जो मेरी तरफ से है। इसके बाद इसमें आप क्या इंप्रूवमेंट कर सकते हो, आपको सबसे पहले तो ये करना है कि सारे सब्जेक्ट पे इक्वल इंपॉर्टेंस देनी है, किसी एक को भी छोड़ना नहीं है। ये आप कर लो, मैं आपको बता रहा हूं कि आपका पार्ट ए जो है ना वो पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। अब सर मुझसे बैठा नहीं जाता है, सर मेरे पास डिस्ट्रैक्शन बहुत है, तो मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं बेटा, क्या आप फोकस्ड हो? अगर फोकस्ड हो ना तो ये प्रॉब्लम्स प्रॉब्लम्स नहीं है। जो फोन तुम चला रहे हो, जो इंस्टाग्राम की रील तुम देख रहे हो या घंटों बात कर रहे हो फोन पे, ये आपकी डिस्ट्रैक्शन है। एंड डिस्ट्रैक्शन को दूर करने का काम आपका है। डिस्ट्रैक्शन को पहचानो और दूर करो, क्योंकि ये जो टाइम पीरियड है ना बेटा आपका, ये वाला जो टाइम है, ये टाइम फिर कभी नहीं आएगा। आप लाइफ में कभी भी बोर्ड्स के पेपर दोबारा नहीं दे रहे होगे। एंड बोर्ड्स आज इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है? क्योंकि बेटा बोर्ड्स के साथ साथ आज मुझे नहीं लगता है कि पूरे भारतवर्ष का बच्चा, जो बच्चा बोर्ड्स की तैयारी कर रहा है ना, वो बच्चा सीयूईटी 2024 की तैयारी भी कर रहा है। ये मैं मान के चल रहा हूं, आप लोग भी कर रहे होगे। दिल पे हाथ रख के बताओ कि बेटा आप लोग सीयूईटी की तैयारी कर रहे हो नहीं कर रहे हो? आपको डीयू का नॉर्थ कैंपस में कॉलेज में एडमिशन चाहिए या नहीं चाहिए? और अगर नहीं चाहिए तो सपने देखो बड़े, ठीक है। क्या करना चाहते हो? किसी प्राइवेट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हो जहां पे बीकॉम बीबीए करने के लाखों रुपए खर्च हो जाएंगे तुम्हारे माँ बाप के, चलेगा तुम्हें? नहीं चलेगा ना बेटा। इसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, डीयू जाओ, ठीक है। अरे डीयू नहीं जाना है, चलो दिल्ली दूर है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जाओ, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जाओ। इन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज को पकड़ो जहां तुम्हारी फीस कम होती है, जहां तुम्हारे माँ बाप के ऊपर तुम्हारी पढ़ाई का लोड बहुत कम हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा आप नॉर्थ कैंपस को क्या करो बेटा, टारगेट करो डीयू के।
ठीक है बेटा, मुझे नहीं लगता है कि कोई बच्चा उसको अगर अपॉर्चुनिटी मिले Shri Ram college of commerce में जाने की, किरोड़ीमल कॉलेज में जाने की, हंसराज कॉलेज में जाने की, तो वो नहीं जाना चाहेगा। इसके बाद जो मैं आपके लिए वीडियो लेके आऊंगा उसमें मैं बताऊंगा आपको नवंबर की स्ट्रेटजी। और एक बात मत भूलना कि बेटा बोर्ड्स के पेपर बहुत नजदीक है फरवरी में, नवंबर में दिवाली है, फैमिली फंक्शंस भी होंगे आपके यहाँ, शादियां भी होंगी, शादी का सीजन आ रहा है, क्रिकेट मैच भी चल रहा है, वर्ल्ड कप चल रहा है, तो डिस्ट्रैक्शंस बहुत हैं। इन डिस्ट्रैक्शंस को पीछे छोड़ के आपको आगे निकलना होगा और बोर्ड्स में अच्छा परफॉर्म करना होगा। इसके बाद मैंने आपको बताया कि जो वीडियो आएगी आपके लिए वो आएगी आपके लिए नवंबर की वीडियो। अब मैं आपको दो चीजें बताना चाहता हूं। आपको अपनी सीयूईटी की प्रिपरेशन करते समय, बोर्ड्स की प्रिपरेशन करते समय दो बातों का खास ख्याल रखना है। अगर आप बोर्ड्स की बात करो तो भैया बोर्ड्स में आपकी Business Studies में लगती है प्रेजेंटेशन, और बोर्ड्स में आप सारी चीजें लिख के आते हो। बट अगर बेटा मैं सीयूईटी की बात करूं ना, ये हो गया आपका बोर्ड्स और ये हो गया आपका सीयूईटी। तो सीयूईटी में क्या चाहिए? सीयूईटी में टाइम होगा आपके पास कम और क्वेश्चंस करने होंगे आपको ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि सीयूईटी का पेपर अगर मई 15 मई से शुरू हो रहा है तो मैं आज से तैयारी नहीं शुरू करूंगा। बेटा बहुत बच्चे हैं जो अप्रैल मार्च से ही तैयारी शुरू कर चुके हैं, बहुत बच्चे हैं जो ड्रॉपर हैं जिन्होंने पिछले साल बोर्ड्स का पेपर दिया था और एक साल सीयूईटी की तैयारी कर रहे हैं। आपसे वो बहुत आगे निकल गए हैं वो बच्चे जो आज भी तैयारी करने की सोच रहे हैं और अभी भी ये सोच रहे हैं। शुरुआत में बताया ना मैंने कि सर अभी तक तो कुछ पढ़ा ही नहीं, तो बेटा आप बताओ आपका एडमिशन होगा या उस बच्चे का एडमिशन होगा जो या तो ड्रॉपर है और या तो जो मार्च से तैयारी शुरू कर रहा है। तो टाइम कम होता है, क्वेश्चन ज्यादा करने होते हैं और यहां पे सबसे ज्यादा जरूरी है एक्यूरेसी। और बेटा एक्यूरेसी वगैरह के लिए ना आपको लगाने पड़ेंगे मॉक टेस्ट, आपको देनी पड़ेंगी क्विजेस, ऑल इंडिया लेवल पे अपनी परफॉर्मेंस को चेक करना पड़ेगा, ठीक है। आपको रेगुलर पढ़ाई करनी पड़ेगी, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको यह बता देता हूं कि भैया निपुण बैच जो है वो आपके लिए लॉन्च हो चुका है। निपुण बैच की क्लासेस 14 अक्टूबर से शुरू हो रही हैं, ठीक है। क्लासेस 14 अक्टूबर से शुरू हो रही है एंड निपुण बैच की बेटा टोटल कॉस्ट जो आपको लग रही है वो लग रही है साढ़े छह हजार रुपए के समथिंग। लेकिन यहां पे बोर्ड्स की तैयारी भी हो रही है, यहां पे सीयूईटी की तैयारी भी हो रही है। चाहे वो अमन सर हो, चाहे वो मैं हूं, चाहे वो Economics पढ़ाने वाले हो, चाहे वो आपके मैथ्स पढ़ाने वाले हो, English, हिंदी, हर सब्जेक्ट की तैयारी आपको निपुण बैच के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। बाकी आपके पास क्या है, यूट्यूब चैनल है Commerce Adda247 का। तो बच्चों आपको क्या करना है, आपको अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है एंड जाके वहां पे सीयूईटी 2023 Commerce में जाना है। वहां पे आपको निपुण बैच लेटेस्ट बैचेस में दिख जाएगा और वहां पे आपको उस बैच को परचेज कर लेना है। लेकिन बैच परचेज जब करने जाओगे तो आपको इनिशियल प्राइसिंग ज्यादा दिखेगी, आपको कम कराने के लिए वो प्राइसिंग वाई सेवन सिक्स नाइन कोड का यूज करना है, तब आपका जो निपुण बैच है वो साढ़े छह हजार रुपए के समथिंग हो जाएगा। और ये बैच आपका बहुत अच्छी प्रिपरेशन करने में आपकी हेल्प करेगा, क्योंकि ये सारे जो रिसोर्सेज है ना, जो किताबें हैं ना, जो मॉक टेस्ट है ना, जो क्विजेस हैं, वो आपको यहां पे देखने के लिए मिल जाएंगी। इसके अलावा Commerce Adda पे आप हो ही हो तो वहां पे आप वन शॉट देख सकते हो, वहां पे आप सारी चीजें अपनी कवर कर सकते हो, चाहे वो आपका सैंपल पेपर हो, चाहे वो आपका वन शॉट हो, चाहे वो आपकी पार्ट्स की वीडियोस हो। और हम लोग आपके लिए लाइव सेशन भी लेके आ रहे हैं। तो बेटा आपको जुड़ना है इसी चैनल के साथ, Commerce Adda247 चैनल के साथ, और भटकना नहीं है। आप एक चैनल पर रहिए, हम आपको तैयारी कराएंगे और आपके बोर्ड तक के सफर में, सीयूईटी के सफर में आपके साथ खड़े रहेंगे। ओके बच्चों, बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो होगी नवंबर की स्ट्रेटजी Business Studies की। Thank you very much, have a good day.